Tripura ni takhak bukhuk rok joto nono nono hamjak kamung tai khulumo ma yakaro Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Dev Varmani o hasteo ang tai waisa payu belayo tongthokka. Tripura के राज्यपाल प्रोफेसर कप्तान सिंह सोलंकी, Tripura के मुख्यमंत्री श्रीमान बिप्लब कुमार देव, उप मुख्यमंत्री श्री जिष्णुदेव वर्मा, राज्य सरकार के अन्य मंत्रीगण और यहाँ भारी संख्या में पधारे हुए, मुझे आशीर्वाद देने के लिए आए हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों, मां Tripura सुंदरी की धरती पर आप सभी के बीच आने का एक बार फिर सौभाग्य मिला है। यहां पर दशकों बाद जो आपने परिवर्तन किया है, उसका संतोष आपके चेहरे पर मैं देख सकता हूं। आज पूरे रास्ते पर जब लोग थे तो मैं देख रहा था कि 11 महीने पहले आपको जो मुक्ति मिली है, उस मुक्ति का आनंद आपके चेहरे पर नजर आ रहा था। बीते 11 महीनों में आपने लोकतंत्र और विकास को सही मायने में अनुभव किया है। Tripura के विकास को, Tripura के विश्वास को नए रास्ते पर ले जाने के लिए मैं यहां के लोकप्रिय मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों को और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, यहां आने से पहले मुझे एयरपोर्ट कैंपस में महाराजा बीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर जी का, उनकी प्रतिमा का अनावरण करने का अवसर मिला।
जिन्होंने Tripura के लिए सपने देखे हैं, जिन्होंने उन सपनों को पूरा करने के लिए प्रयास किया, ऐसे महापुरुष की प्रतिमा का एयरपोर्ट पर लगना यहां आने वाले हर व्यक्ति को सकारात्मकता से भरने वाला है। वीर विक्रम जी की प्रतिमा Tripura के हर जन को विकास के विजन के लिए प्रेरित करने वाली है। साथियों, Tripura के विकास के लिए केंद्र सरकार ने कोई कमी नहीं छोड़ी। बीते साढ़े चार वर्ष से Tripura Tripura के लिए पर्याप्त फंड जारी किया गया, लेकिन पहले की सरकार के रवैये के चलते यहां काम नहीं हो पाया था। लेकिन वर्तमान सरकार अब Tripura के विकास को गति देने में जुटी है। मुझे बताया गया है कि राज्य के इतिहास में पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर एमएसपी के आधार पर एमएसपी के आधार पर पहली बार Tripura राज्य में किसानों से धान खरीदा है। मैं हैरान हूं, दिल्ली में बड़े बड़े भाषण झाड़ने वाले नेता, जब यहां उनकी पार्टी की सरकार थी, एमएसपी पर किसानों का धान खरीदने का भी काम जिन्होंने नहीं किया, देश को ऐसे लोगों को पहचानना पड़ेगा, उनको बेनकाब करना पड़ेगा। इसके अलावा सातवें वित्त आयोग की सिफारिशों को लागू कर लाखों कर्मचारियों का ध्यान भी रखा गया है। ये काम जो मजदूरों के नाम पर राजनीति करते हैं, कामगारों के नाम पर राजनीति करते हैं, दुनिया भर को मजदूरों के हक के भाषण देते हैं, उन्होंने Tripura में इतने साल शासन किया, लेकिन पे कमीशन के रिपोर्ट की कभी परवाह नहीं की। एक प्रकार से जिस Tripura को पहले की सरकार ने अलग थलग करके रखा था, वो अब सही मायने में हमारा Tripura देश की मुख्य धारा में जुड़ रहा है। साथियों, Tripura के सामान्य मानवी के हित को विस्तार देते हुए अभी अभी मैंने सैकड़ों करोड़ के प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया है। Agartala सबरूम रेलवे लाइन का गर्जी बेलोनिया सेक्शन हो या Tripura इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का नया कैंपस, ये यहां के युवाओं को नए अवसरों से जोड़ने वाले हैं। साथियों, चुनाव के समय जब मैं यहां आया था तो मैंने विकास के हीरा मॉडल की बात की थी, HIRA। लोग चुनाव में बोलते हैं, बाद में भूल जाते हैं, मैं सामने से याद करा रहा हूं। HIRA, मैंने हीरा की वकालत की थी। इसका मतलब था highway, highway, railway, airway, HIRA। Agartala से सबरूम तक का नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट हो, रेल लाइन हो, हमसफर एक्सप्रेस हो, Agartala देवधर एक्सप्रेस हो, Agartala के एयरपोर्ट में बन रहा दूसरा टर्मिनल हो, ये सारे प्रोजेक्ट Tripura के उसी हीरा मॉडल की झांकी है। इन प्रोजेक्ट से Tripura में रोजगार के नए अवसर पैदा होने वाले हैं, यहां उद्योगों की संभावनाएं बनने वाली हैं। साथियों, जिस Tripura को लैंडलॉक राज्य बताकर विकास का हक छीना गया, उस Tripura को हम साउथ ईस्ट एशिया का नया गेटवे बना रहे हैं। बांग्लादेश सरकार के सहयोग से चिटगांव और आशुगंज पोर्ट के रास्ते Tripura को वाटर कनेक्टिविटी का फायदा मिलने वाला है। फैनी नदी पर पुल पर भी तेजी से काम चल रहा है। जब ये पुल पूरा हो जाएगा, गोमती नदी को गहरा करने का काम पूरा हो जाएगा, तब Tripura सिर्फ नॉर्थ ईस्ट का नहीं, साउथ ईस्ट एशिया का कॉमर्शियल हब बनने के रास्ते पर चल पड़ेगा। अब आप मुझे बताइए, ये गोमती नदी नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद आई क्या? पहले थी कि नहीं थी? पहले थी ना। विप्लव जी मुख्यमंत्री बने, उसके पहले भी गोमती तो थी ना, आपको दिखती थी? पहले वाली सरकार को नहीं दिखती थी। हमने उस गोमती को गहरा करके उसी में जहाज चलाने का फैसला किया है।
भाइयों और बहनों, बीते महीनों के दौरान यहां की सरकार ने टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपके जीवन को आसान बनाने का लगातार प्रयास किया है। गरीबों का राशन हो, जमीन का मामला हो या फिर दूसरी सेवाएं, बाकी देश की तरह इंटरनेट से जनता को सुविधाएं देने का काम तेज गति से चल रहा है। इस डिजिटल अभियान से बिचौलियों पर बराबर की लगाम लग गई है। और मुझे बताया गया कि हमारे Tripura में बासठ हजार से ज्यादा ऐसे लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ मिल रहा था जो लोग थे ही नहीं, सिर्फ कागज पर ही पैदा हुए, कागज, कागज पर ही बड़े हुए और कागज पर ही रुपये लेते गए। ये फर्जी लोग आपका पैसा लूटकर किसकी तिजोरी भर रहे थे, ये आप भली भांति जानते हैं। साथियों, इस तरह बीते साढ़े चार वर्षों से देश भर में ऐसे फर्जीवाड़ा करने वाले आठ करोड़ फर्जी लाभार्थियों को सिस्टम से हमने बाहर कर दिया है। ये वो लोग थे जो दूसरे गरीब का राशन खा जाते थे, पेंशन खा जाते थे, स्कॉलरशिप हड़प जाते थे। ये पूरी व्यवस्था किसने बनाई? आप मुझे बताइए कि बिचौलियों और दलालों की ये पूरी व्यवस्था किसने तैयार की? जरा जोर से बताइए, कौन लोग हैं जिम्मेवार, किसने बर्बादी की? साथियों, दिल्ली में जिनकी पचपन सालों तक सरकार थी और यहां जिनकी दो दशक तक सरकार रही, असल में इन्हीं दोनों साथियों की जुगलबंदी ने ये पाप किया था, ये कमाल किया। गुंडों और भ्रष्टाचारियों, बिचौलियों की महामिलावट के इन साथियों का एक कमाल था जिसने Tripura और देश के गरीब मध्यम वर्ग के हक पर डाका डाला। साथियों, महामिलावट ये महामिलावट के साथी दलालों, बिचौलियों के सबसे बड़े संरक्षक रहे हैं। ये फिर से दिल्ली में एक बार सपना देख रहे हैं कि दिल्ली में हो सके उतना जल्दी एक मजबूर सरकार बन जाए, मजबूर। मजबूत सरकार से उनको ज्यादा परेशानी हो रही है। आप मुझे बताइए, देश को मजबूत सरकार चाहिए कि नहीं चाहिए? इतना बड़ा देश मजबूत सरकार बिना चल सकता है? मजबूत सरकार के बिना फैसले हो सकते हैं? मजबूत सरकार के बिना देश आगे बढ़ सकता है? मजबूत सरकार के बिना नौजवानों का भविष्य बन सकता है? उन्हें तो मजबूर सरकार चाहिए, क्योंकि मजबूर सरकार होगी तो उनके घर भरने में सुविधा रहेगी, उनके वंश वारिस की सेवा करने की सुविधा रहेगी, तिकड़मबाजी करने के लिए मैदान खुला मिल जाएगा। आप मुझे बताइए भाइयों बहनों, देश को मजबूत सरकार मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? मोदी को गाली देने का आजकल कंपटीशन चल रहा है, ओलंपिक चल रहा है, ओलंपिक। ये महामिलावट में यही काम चल रहा है। अवसरवादिता की हद देखिए। आप मुझे बताइए, ये महामिलावट वाले दिल्ली में हाथ पकड़ पकड़ करके फोटो निकालते हैं, कलकत्ते में जाकर के हाथ पकड़ पकड़ करके फोटो निकालते हैं, ये Tripura में एक दूसरे का चेहरा देखने के लिए तैयार है क्या? है क्या? केरल में है क्या? बंगाल में है क्या? लेकिन देश को भ्रमित करने के लिए हाथ में हाथ मिला करके महामिलावट का अभियान चला रहे हैं। और करना क्या? जब भी मिलो मोदी को गाली दो। इनको लगता है कि जनता इनकी तरह ही अपने विवेक पर पर्दा डाले हुए हैं, उसको ये महामिलावट का खेल समझ नहीं आता। असल में ये अभी भी पुराने वाले दौर में जी रहे हैं कि इनके झूठ को कोई पकड़ नहीं पाएगा। जिस तरह विधानसभा के चुनाव में आपने इनको सच्चाई दिखाई, उसी तरह अब लोकसभा चुनाव में देश की जनता बताएगी कि लोगों से झूठ बोलने का मतलब क्या होता है। भाई और बहनों, इनसे अगर कोई पूछे कि बताओ भाई, किसान के लिए आपकी क्या योजना है, क्या एजेंडा है, जैसा ही आप पूछोगे कि किसान के लिए क्या करोगे, तो उन्होंने जवाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? जवाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? लेकिन वो क्या करते हैं, आप याद रखना, आप उनको किसान का पूछोगे, वो मोदी को इतनी गाली देंगे। अगर आप इनसे पूछोगे कि मजदूर के लिए, श्रमिक के लिए क्या करोगे, उन्होंने जवाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? जवाब नहीं देंगे, वो मोदी को उससे जरा बड़ी गाली देंगे। इनसे पूछो कि युवाओं के बेहतर भविष्य के लिए क्या करोगे, तो जवाब देने के बजाय वो मोदी को उससे भी बड़ी गाली देंगे। जितने सवाल उतनी गाली बड़ी होती जाती है। हर सवाल का जवाब उनके पास एक ही है, मोदी को गाली दो, मोदी को बड़ी गाली दो, मोदी को जोर से गाली दो, मोदी को जितनी हो सके उतनी गाली दो, यही इनका काम है। भाइयों और बहनों, असल में महामिलावट के ये साथी जान चुके हैं कि देश के युवा, देश के गरीब, देश के किसान, वो अपनी आकांक्षाएं मोदी पर भरोसा करके देख रहा है, आशा और विश्वास के साथ देख रहा है। मोदी जो काम करता है उससे ही विश्वास जगता है, उसी से उम्मीदें अधिक होती है। और ये सारे मोदी विरोधियों को भी भली भांति पता है। साथियों, बीते साढ़े चार वर्षों में जो काम सरकार ने किए उसको और विस्तार देते हुए इस वर्ष के बजट में सबका साथ सबका विकास के रास्ते को और मजबूत किया गया है। किसान हो, नौजवान हो, मजदूर हो या मध्यम वर्ग, हर किसी के लिए बजट में ऐसी व्यवस्था की गई है जैसी पहले सोची तक नहीं गई थी। भाइयों और बहनों, इस बजट में हमने ऐसे लोगों की चिंता की है जिनके बारे में पहले की सरकारों के समय सिर्फ नारे लगाए गए, सिर्फ वोट बटोरे गए। अब आप ही बताइए, जो घरों में काम करते हैं, जो सड़कों या घरों के निर्माण से जुड़े हैं, जो रिक्शा चलाते हैं, रेहड़ी या ठेला चलाते हैं, ऐसे असंगठित क्षेत्रों के करोड़ों मजदूर बहन भाइयों के लिए, अनऑर्गेनाइज्ड लेबर के लिए पहले की सरकारों ने क्या किया?
ये कम्युनिस्ट पार्टी वाले तो मजदूरों के मसीहा अपने आप को बताते हैं, लेकिन उनको अनऑर्गेनाइज्ड लेबर के लिए कुछ भी करने की सूझी नहीं। दिल्ली सरकार के पार्टनर थे, यहां इतनी लंबी सरकार चलाई, लेकिन कभी उनको अनऑर्गेनाइज्ड लेबर की याद नहीं है। ये क्या किसी ने इस वर्ग के लिए आज तक कोई बड़ी योजना बनाई? साथियों, पहले की सरकारें ये काम इसलिए नहीं कर, कर पाई क्योंकि उनकी नीयत साफ नहीं थी। चाय वाले की सरकार ने सही नीयत के साथ एक बड़ी योजना बनाई है। इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। इसके तहत असंगठित कर्मचारियों की तरह अन्य अन्य कर्मचारियों की तरह असंगठित कामदार श्रमिकों को भी, मजदूरों को भी 60 वर्ष की आयु के बाद 3000 रुपये की एक नियमित पेंशन मिलेगी। जिन बहन भाइयों की मासिक कमाई 15,000 रुपये से कम है, वो औसतन 100 रुपये का छोटा सा मासिक अंशदान देकर इस योजना से जुड़ सकते हैं। इसमें भी जितना अंशदान श्रमिक का रहेगा उतना ही केंद्र सरकार उनके पेंशन खाते में डालेगी, हर महीना डालेगी। साथियों, इसी तरह किसानों, पशुपालक और मछुआरों के लिए भी अनेक प्रबंध किए गए हैं। किसानों के लिए इतिहास की सबसे बड़ी योजना बनाई गई है, पीएम किसान योजना। इसके तहत Tripura सहित देश भर के करीब 12 करोड़ किसान परिवारों को हर साल 6000 रुपये सीधे बैंक खाते में केंद्र सरकार जमा करेगी और ये दो दो हजार की तीन किस्तों में जमा होंगे। और मेरा प्रयास रहेगा कि जितनी जल्दी संभव हो उतनी जल्दी पहली किस्त किसानों के खाते में पहुंच जाए। इसका लाभ उन किसानों को मिलेगा जिनके पास 5 एकड़ या उससे कम जमीन है। इसी तरह पशुपालकों के लिए भी अब किसानों की तरह क्रेडिट कार्ड की सुविधा दी जा रही है, ताकि वो अपनी जरूरतों के लिए बैंकों से सस्ता ऋण ले सके और साहूकार के चंगुल में फंसने से बच सके।
मछुआरों के लिए अलग से डिपार्टमेंट बनाने का फैसला लिया गया है। इससे मछुआरों से जुड़ी समस्याओं का जल्द से जल्द निपटारा हो सकेगा। साथियों, ये सभी कार्यक्रम उन योजनाओं की भी ताकत देंगे जो बीते साढ़े चार वर्ष से चल रहे हैं। जैसे आयुष्मान भारत योजना के तहत Tripura के गरीब परिवारों को पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिलना सुनिश्चित हुआ है। उज्ज्वला योजना के तहत गरीब को मुफ्त में रसोई गैस का कनेक्शन मिल रहा है। जिसके पास घर नहीं है उसको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत पक्का घर और स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय दिया जा रहा है। गरीबों को एक रुपये महीने और नब्बे पैसे प्रतिदिन के प्रीमियम पर दो दो लाख रुपए तक के दुर्घटना और जीवन बीमा की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। मुझे बताया गया है कि Tripura में 11 महीने के भीतर ही दो लाख से अधिक गैस के कनेक्शन, इतना छोटा सा Tripura राज्य 11 महीने में दो लाख से अधिक गैस के कनेक्शन, बीस हजार से ज्यादा घर बना करके गरीबों को दिए हैं, सवा लाख से ज्यादा शौचालय बनाए गए हैं। ये तमाम योजनाएं आज गरीबों के जीवन स्तर को ऊपर उठाने में काम आ रही है। साथियों, Tripura की पहचान जनजातियों से भी है। इस साल के केंद्रीय बजट में जनजातियों के लिए बजट में बहुत बड़ी वृद्धि की गई है। साथ में घुमंतु नोमेडिक ट्राइब इस समुदाय की पहचान के लिए पहली बार आयोग बनाने का फैसला भी लिया गया है। भाइयों और बहनों, हमारी केंद्र सरकार ने ऑटोनॉमस काउंसिल को सशक्त करने की लंबी समय से चल रही मांग को पूरा करने की तरफ भी कदम बढ़ाया है। कानून में बदलाव करके हमने सिर्फ काउंसिल को आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं, बल्कि काउंसिल के अधिकारों में भी बढ़ोतरी करना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है कि कानून में बदलाव के बाद हर इलाके का संतुलित विकास होगा और तेजी से विकास होगा। साथियों, विकास की पंचधारा यानी बच्चों की पढ़ाई, युवा को कमाई, बुजुर्गों को दवाई, किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई, इसी रास्ते को हम निरंतर मजबूत कर रहे हैं।
Tripura institute of technology Tripura के युवाओं को पढ़ाई और कमाई से जोड़ने के हमारे अभियान का ही एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। हम इंस्टीट्यूट से यहां के युवाओं को शिक्षा के बेहतर अवसर मिलेंगे और उनके उज्जवल भविष्य की नींव सशक्त होगी। Tripura की शिक्षा व्यवस्था को मजबूती देने के लिए राज्य की सरकार निरंतर अनेक कदम उठा रही है। पहले की सरकार ने जो अव्यवस्थाएं फैला रखी थी उनको दूर किया जा रहा है। साथियों, मुझे बताया गया है कि युवाओं को कमाई के समान अवसर देने के लिए राज्य सरकार ने एक गलत परंपरा को यहां की व्यवस्था से हटा दिया है। पहले सरकारी नौकरियों में एक पार्टी के और उनका डर से जुड़ा लोगों को ही लिया जाता था। इस परंपरा को अब पूरी तरह खत्म कर दिया गया है। अब Tripura के हर युवा को मेरिट के आधार पर चयन करने की एक पारदर्शी व्यवस्था तैयार की जा रही है। मुझे ये देखकर संतोष होता है कि अब यहां हिंसा का, डराने धमकाने का दौर चला गया है और Tripura शांति से विकास की नई ऊंचाई को छूने के लिए निकल पड़ा है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि Tripura वासी अब आराम से माता त्रिपुरेश्वरी का आशीर्वाद ले सकता है, हवन कर सकता है। पूजा, हवन, दिवाली, होली सभी त्योहारों को पूरी आजादी के साथ सभी Tripura वासी मना सकते हैं। भाई और बहनों, 11 महीने पहले आपने जो नए Tripura के लिए अपना वोट दिया था, उसको और शक्ति देने के लिए हम नए भारत के लिए नया जनादेश भी आपको देना है। Agartala और दिल्ली में विकास का ये डबल इंजन चलता रहे, इसके लिए आपको जुटे रहना है। आपके विश्वास से ही विकास के नए रास्ते खुलेंगे। केंद्र सरकार Tripura विकास, Tripura विकास ए समर्पित Tripura राज्य के भारतबर्षेर अन्यतम स्थान बनाबो। मैं फिर एक बार आपका आशीर्वाद के लिए, इतनी विशाल संख्या में आने के लिए हृदय से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।
मूल्यवान क्षणों में समय निकालकर Tripura का दौरा करने के लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का पूरे राज्य की जनता की ओर से हार्दिक आभार प्रकट करती हूँ।